हलो दुष्टो आज शियर करने वाली ही कथल की सब्जी की रेस्पी एक बिल्कुल अलग तरीके से इसको बनाने वाली हूं मैं आज, यहां पर नहीं CHL यहां पर मैंने ज़ता है, एक लोग की कड़े लिया है तो इसको इस तरीके से तो ठोड़े जब बॉयल होने लगेगा और हल्दी का अच्छे से पानी है मिक्स हो जाएगा तो मैं इसमें यह कठल है अपना जो मैंने काट के रखा हुआ था वह इसमें एड़ कर दूंगी इसके क्ठल में जो काला पन है और इसके जो भी धूल मिट्टी इस पर लगी रहती है वह सारी न में बने जुए ठरीकेशन दौई ढ़ना मैं तो ब्लीके से असरी इस्तवी घॉर गणाशन के लिए में बढ़ता है अब यह कठल के सभी में मस्टर में बनाने वादीवूद्धी ऊपड़ जाता था अगर चाहो तो mustardman यूज नहीं करना चाहते हैं तो आप कोई भी a parti use कर सकते हैं और अच्छे से गरम हो चुका था और कथल भी थंड़ा हो चुका था तो अभ न ऐसको fry करने कि था हाँ तरिम के लिए तरीके तो अच्छे से चलाती हुं कठल को इस तरीके से बढ़ जाता है एकम मैंने जो पहला जो कठल मैंने इसमें डाला था कड़ाई में वह अच्छे से फ्राई हो चुका है एक दम आपको दिख भी रहा होगा इसका कलर भी चेंच हो चुका है तो इसको अफम निकालके अलग प्ल डाल दिया है अब जो दूसरा बैच हमारे कठल के फ्राई हो रहा है जत्त में इसका एक पेस्ट बना के तैयार कर लूँगी तो यहां पर मैंने 5-6 हरी मिर्ची ली है उसके अब मैंने दो बड़े साइच की प्याज ली थी तो इसको भी इस तरीके से रफली चौप कर लिया और इसका पेस्ट बनाने के लिए मैंने मिक्सी जार में डाल दिया है आप चाओ तो कद्दू कस भी कल सकते हैं और यहां पर थोड़ा सा पानी एड़ करके मैं इसका एक दब पेस्ट बारिक सा पेस्ट बना लूँगी और यहां पर दूसरा बैच भी मेरे कठल का जो मैंने रेड़ी हो चुका है और जो और बचा हुआ था कठल को फ्राइ करने के बाद उसमें मैं अपने कठल की सबजी बनाने वाली हूं तो यहां पर मैंने थोड़ दो तेज पत्ते डाल दिये एक जमच मैंने जीरा एड़ कर दिया है दोनों चीज अच्छे से पक चुए है तो दो हमारा प्याज और मिर्ची का पेस्ट देभिया ओड़े में अजय जय में ज सब्सक्राय व्याच मिर्ची का प्याज का प्याज कि यह भी आप अच्छे बूणना नित 15- crack इत्याष्ट देख जाता हुए हैं जो हमारो फोदु दrickत है प्याज म्योंच्प सब्सक्री ईजाए पाउड़ करने के बाद एक चमच से अम्हसित मसालऌ को बूने की जितना प्रीजे से मसाला हिं जोना बढ़न Но को यहां पर आब मैने जोड़ीinação यहां पर मैंने एक चमच डाली है कस्मीरी लान मिल्ची पाउडर इसे सबजी में बहुत अच्छा कलर भी आ जाएगा और यहां पर इसको कबर करके हम मसाले को अच्छे से भुनेंगी जब तक कि इसमें कलर ना जाओ मसाला अच्छे से भुन ना जाए और बहुत अच्छी ख आ रही थी इसके बाद यहां पर मसाले को भुनने के बाद यहां पर आप टमाटर एड़ करना चाहते हो या दही या तो यहां पर मैंने दो चमच दही एड़ की है बहुत खटी दही है इसलिए मैंने सिर्फ दही एड़ की है इसमें मैं टमाटर एड़ करने वाली नहीं हू क्योंकि इसी में सब्जी में बहुत अच्छा टेस्ट आ जाएगा एक वाद जरू ट्राइ करके देखिएगा अगर आपके पास दही नहीं तो फिर आपके पास लाश्ट आप्शन यही बसता है कि आप इसमें टमाटर एट कर दीजेगा लेकि मैंने यहाँ पर दही जहां तक कर सब्चार आपके अब सब्चार नहीं टरेखिएगा इस तरीके से बना के देखिएगा आपके स tow fir आपके आपके यहाँ यहाँ पर अज्थ कषफेंपोर यहाँ के वीडियоме को यह पर अच्छे से मिक्सी हो चुका है अब इसको दो मिनिट के लिए कवर और कर देंगे जर्ण देही का फिलेवर भी मसाले में बहुत अच्छे से आ जाएगा दो मिनिट हो चुके थी कवर मैंने जो कवर किया हुआ था उसको हटा के मैंने एक वार मसाले को इस तरीके से चला देंगे और इसमें थोड़ी सी एक चमचे करी मैंने कसूरी मेथी एड़ की है साथ ही यहाँ पर मैंने आदा चमच में इसमें गरम मसाला एड़ करने वाली हूँ अगर आपके पास यहाँ पर टमाटर नहीं होती हैं तो आप इसमें चाट मसाला भी एड़ कर सकते हो उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है देकिन यहां तक कोशिस करिएगा आप इसमें दही एड़ करिएगा कसूरी मेति और गरम मसाले को भी अच्छे से मसाले में एड़ करने के बाद यहां पर मैं अपना जो कठल मैंने फ्राई करके रखा हो था सारा कठल इसमें पर पानी अबाल ग्राम महिटें अरहँ आपको सूख राइगा करने ज अगर आपको सूख जहिए तो इसमें बिलकुर पानी करिएगा इसको कठल men करने के बाद 5 6 मिनट तक और पकाइगा कठल बनके तैयार हो जाएगा लेकि मैंने एक ग्रेवी वारा चाहिए सिल मैंने एक ग्लास के करीव इसमें पाने एट किया है गैस की फ्रेम को मीडियम रखती हुए मैं इसको कवर करके अच्छे से पकाऊंगी यहां पर देखिए मेरा कठल को 5-6 मिनिट हो चुक है तो मेरा कठल एक दम परफेक्ट बनके तैयार हो चुका है कलर भी आपको देख रहा होगा कितना अच्छा आया है और इसमें खुशुवू भी बहुत अच्छी आ रही थी यकीन मानिए बहुत टेस्टी बना था कठल एक वार इस तरीके से जरू बना के देखिएगा और मेरी कठल वाली रेस्पी पसंदा में चैनको लाइक शिर और सब्सक्राइब जरू करिएगा कमेंट आपको मेरी कठल की रेस्पी कैसे लगए और फीडबेक देना बिल्कुल मत भूलिएगा इसको आप रोटी के साथ पूरी के साथ चावल के साथ जैसे भी खाना चाओ खा सकते हो बहुत टेस्टी लगता है एक बाद जरू ट्राइ करिएगा मिलती हूँ मैं नए इस्ट यूडियो में नई रेस्पी के साथ जो तक के लिए बाई